Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's homeopathy. Friends, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे seborrheic dermatitis के बारे में। तो डर्मेटाइटिस, जैसे कि आप सभी लोग जान ही गए होंगे कि डर्मेटाइटिस का मतलब होता है इन्फ्लामेशन ऑफ द स्किन और सीबोरिक का मतलब होता है जहां पर आपके सीबेशियस ग्लैंड्स इन्वॉल्व होते हैं। सीबेशियस ग्लैंड्स ज़्यादातर हेरी पार्ट्स में होते हैं, तो ये हेरी पार्ट्स का इन्फ्लामेशन होता है। पर्टिकुलरली अगर आपका स्कैल्प इन्वॉल्व रहता है, मेनली स्कैल्प में ही ये डैंड्रफ टाइप का जो इन्फ्लामेशन होता है वो पाया जाता है। तो जो स्कैल्प की जो डर्मेटाइटिस होती है उसको हम seborrheic dermatitis बोलते हैं। ये डर्मेटाइटिस आपकी आईब्रोज या मेल्स में चेस्ट हेयर्स में भी पाया जाता है। ये डर्मेटाइटिस मेल्स में ज़्यादा पाया जाता है और 40 से 60 साल की जो एज होती है इसमें सबसे ज़्यादा देखा जाता है। Seborrheic dermatitis मेनली इन्वॉल्व करता है हेयर फॉलिकल्स के सीबेशियस ग्लैंड्स को। ये ग्लैंड्स ओवरली एक्साइटेड हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा इस पर मल्टीप्लिकेशन होने लगती है और ये बहुत ज़्यादा डैंड्रफ बनाते हैं। ये रेड और स्केली पैचेस हो सकते हैं, ओवर ग्रोथ हो सकती है और इसके कारण आपकी जो स्किन पर बहुत ज़्यादा डैंड्रफ, रेड स्केली पैचेस और बहुत ज़्यादा रेडनेस और ड्राइनेस क्रिएट करते हैं। कारणों की अगर हम बात करें कि seborrheic dermatitis के क्या कारण होते हैं, तो मेलेसीजिया नाम का जो ईस्ट होता है जो कि दूसरे फंगल इन्फेक्शन को भी शरीर में कॉज करता है, वो एक बहुत बड़ा कारण माना जाता है seborrheic dermatitis के लिए। यूजुअली ये हमारे स्किन पर पाया जाता है, लेकिन जैसे ही थोड़ी सी इम्यूनिटी डाउन होती है या जैसे जैसे एज के साथ ये बहुत ज़्यादा ओवर एक्टिव हो जाते हैं। ये अपना जो हमारी बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म जैसे थोड़ा सा डाउन होता है वैसे ही ओवरली एक्टिव होकर के इस तरह की जो डर्मेटाइटिस है उसको कॉज करते हैं। तो अगर हम कॉजेज़ की बात करें तो सबसे बड़ा कॉज ये ईस्ट होता है। इसके अलावा लो इम्यूनिटी हो सकती है, डायबिटिक्स जो होते हैं उनके अंदर भी seborrheic dermatitis काफ़ी केसेस में देखा जाता है, या ऐसे लोग जिनको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहता है उनको भी seborrheic dermatitis हो जाता है। ऐसे लोगों को बहुत ज़्यादा इचिंग और बहुत ज़्यादा जब वो मेंटली एक्टिव रहते हैं तो बहुत ज़्यादा सिर में खुजली सी देखने को मिलती है। इसके अलावा जो किसी चीज़ का मेडिकेशन कर रहे हैं, स्टेरॉइड ट्रीटमेंट पे रहे हैं जिसके कारण उनकी इम्यूनिटी डाउन हो चुकी है, उनको भी हो सकता है। या अगर आप केमिकल्स हैंडल करने का आपका काम है उसके कारण भी आपको डर्मेटाइटिस हो सकती है। Seborrheic dermatitis ऐसे लोगों को भी हो सकता है जिनको दूसरी तरह की स्किन के डिसऑर्डर्स होते हैं, जैसे कि सोराइसिस के प्रॉब्लम अगर रहता है, एक्जिमा रहता है, या दूसरे तरह के जो इन्फेक्शन जो स्किन को इन्वॉल्व करते हैं उनको भी ये हो सकता है। तो अगर हम बात करें डैंड्रफ क्या seborrheic dermatitis ही होता है, तो जो डैंड्रफ होता है एक वेरिएंट बोल सकते हैं seborrheic dermatitis का, जो कि सिर्फ आपके स्कैल्प को इन्वॉल्व करता है। लेकिन seborrheic dermatitis पूरी बॉडी के जो हेरी पार्ट्स होते हैं उनको इन्वॉल्व करता है। तो एक lighter form of seborrheic dermatitis होता है डैंड्रफ। तो डैंड्रफ को हम बहुत समय तक इग्नोर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हो सकता है यह seborrheic dermatitis हो, हो सकता है कोई ईस्ट आपके शरीर पर लगातार पनप रहा हो और उसके कारण आपको समस्या बनी रहती है।
और इसके कारण आपको ये जो डर्मेटाइटिस की प्रॉब्लम है ये बढ़ती रहती है या लगातार बनी रहती है। आप कोई ट्रीटमेंट लेते हैं, एंटी डैंड्रफ ट्रीटमेंट लेते हैं, उसके बाद भी बार बार अगर समस्या बन जाती है, सो करके उठते हैं तब आपके बिस्तर पर बहुत सारा डैंड्रफ रहता है, आपके बैक एक्नेज बहुत ज़्यादा होते हैं जिसमें जो डैंड्रफ होता है पीछे जम जाता है, वहाँ से भी आपको छोटे छोटे से एक्ने निकलने लगते हैं। या आपको आईब्रोज़ में भी आपको देखने को मिलता है, बहुत सारे लोग होते हैं जिनके आईब्रोज़ में भी बहुत सारा डैंड्रफ रहता है। ये जो सिम्टम्स होते हैं ये नॉर्मल डैंड्रफ के नहीं होते हैं, ये seborrheic dermatitis के रहते हैं, इसलिए इसका ट्रीटमेंट लेना बहुत ज़रूरी होता है। अगर हम बात करें कि इसके लिए क्या प्रिकॉशंस ले सकते हैं, क्या डाइट में फॉलो किया जा सकता है, तो सबसे ज़रूरी ये है कि अपनी बॉडी को मॉइस्चराइज़ करके हमेशा रखें और ज़्यादा देर तक आप नहाएं नहीं। ऑल्दो मॉइस्चराइज़ करना ज़रूरी है, लेकिन पानी के साथ कांटेक्ट बहुत देर तक रखना ज़रूरी नहीं है। शॉर्ट बाथ्स आप ले सकते हैं। दूध या दूध से बनी हुई चीज़ें, मीठी चीज़ें, पैकेज्ड चीज़ें आपको बिल्कुल अवॉइड करना है seborrheic dermatitis के केस में। किसी भी तरह के हार्श सोप्स एंड शैम्पूज़ आपको नहीं यूज़ करने हैं। आप देखते होंगे कि टीवी में बहुत सारे एडवर्टीजमेंट्स आते रहते हैं एंटी डैंड्रफ शैम्पू के, एंटी डैंड्रफ शैम्पू के, बट अगर उनको यूज़ करने के बाद भी आपका जो डैंड्रफ है वो गया नहीं है, लगातार बना रहता है, पपड़ी सी पड़ती रहती है, सिर में खुजली बहुत ज़्यादा होती है, तो ये लक्षण होते हैं seborrheic dermatitis के। इसमें आप कितना भी एंटी डैंड्रफ शैम्पू यूज़ करेंगे आपको प्रॉब्लम वैसी की वैसी बनी रहेगी या थोड़े समय के लिए जाएगी और वापस आ जाएगी। एक बात बहुत ज़्यादा ध्यान देने वाली होती है seborrheic dermatitis में, वो ये है कि इसमें फ्लेयर अप्स एंड रेमिशंस होते हैं। मतलब कभी-कभी आपको लगेगा कि मेरा सिर बिल्कुल क्लीन हो गया है, सारे डैंड्रफ निकल गए हैं, और कभी-कभी लगेगा फिर से सारी समस्या वापस आ गई है। मेनली ऐसा होता है कि समर्स में आपकी जो समस्या है वो गायब हो जाती है और जैसे विंटर्स आते हैं, ड्राई एंड कोल्ड वेदर आता है, वैसे ही फिर से आपको डैंड्रफ शुरू हो जाते हैं। तो ये भी seborrheic dermatitis का ही एक लक्षण है। इसमें जो त्वचा होती है बहुत ज़्यादा शुष्क हो जाती है, खुश्क हो जाती है और आपको बहुत ज़्यादा इचिंग होती है। तो फ्रेंड्स, आप अगर हम बात करें कि कितनी भी तरह के आप ट्रीटमेंट ले लेंगे तो आपको कारण जानना ज़रूरी है कि आपको जो ये प्रॉब्लम हो रही है seborrheic dermatitis की, क्या किसी और कारण से हो रही है, मतलब सोरियासिस है उसके कारण आपको ये प्रॉब्लम हो रही है, एक्जिमा ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है इसके कारण हो रही है, अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़ है या किसी और कारण से आपका जो इम्यूनिटी है वो डाउन है। तो इस तरह के जो ट्रीटमेंट डिसाइड होते हैं कि आपको क्या समस्या के कारण आपको seborrheic dermatitis हो रहा है। एक और वेरिएंट होता है seborrheic dermatitis का, उसको हम क्रैडल क्रैप बोलते हैं। यानी छोटे बच्चे जो होते हैं, जो बहुत ही न्यू बॉर्न बेबीज़ होते हैं, उनके अंदर तीन चार महीने तक आप देखते होंगे सिर में बिल्कुल पपड़ी से जम जाती है, मोटी सी परत एक चमड़ी जैसी जम जाती है जिसको निकालना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन वो धीरे धीरे करके अपने आप निकल जाती है। वो भी एक seborrheic dermatitis का ही एक फॉर्म होता है जो कि इनबॉर्न रहता है और अपने आप क्लियर अप हो जाता है। अगर हम बात करें होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की, तो होम्योपैथी में बहुत सारी दवाइयाँ हैं जो फंगल इन्फेक्शन के बेस पे भी दी जा सकती हैं, या आपको सोरियासिस एक्जिमा के कारण seborrheic dermatitis है उस बेसिस पे दी जा सकती है, आपकी इम्यूनिटी डाउन है उस बेसिस पे दी जा सकती हैं, लेकिन कारण इसीलिए जानना ज़रूरी होता है। यहाँ पर मैं कुछ इंपॉर्टेंट मेडिसिन के बारे में आपको जानकारी देना चाहूँगी जो कि काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव हैं seborrheic dermatitis के केसेस में, लेकिन ये केसेस काफ़ी सिंपल हैं, बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड अगर केस है तो उसमें ये दवाइयाँ काम नहीं करेंगी, उसके लिए आपको ट्रीटमेंट किसी डॉक्टर से मिल करके ही लेना पड़ेगा। सबसे पहले दो दवा जो seborrheic dermatitis के केस में दी जाती है वो है ओलियंडर। जो कनेर होता है, जो गुलाबी कलर के फ्लावर्स होते हैं उससे ये दवा बनाई जाती है। जो कनेर की कड़ी कड़ी सी पत्तियां होती हैं, जो फ्लावर्स होते हैं उससे ये मेडिसिन बनाई जाती है और बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होती है seborrheic dermatitis के केस में। तो seborrheic dermatitis के केस में इस दवा को आप थर्टी पोटेंसी में यूज़ कर सकते हैं। अगली दवा जो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है और मेरे क्लिनिकल एक्सपीरियंस में मैं इसको टॉप ग्रेडेड होम्योपैथिक मेडिसिन मानती हूँ, any kind of dermatitis even in case of eczema and psoriasis is arsenic iod. Arsenic iod के अंदर जो पपड़ी है बहुत ज़्यादा मोटी होती है और बहुत ज़्यादा स्किन से चिपकी हुई होती है। जब हल्का सा आप उठाकर चेक करते हैं तो बिल्कुल नीचे पस पस जैसा बनता हुआ दिखता है। ऐसे केस में जब भी बहुत ज़्यादा crucial form of seborrheic dermatitis होता है, फोड़े फुंसी के साथ भी अगर seborrheic dermatitis हो रहा है, वहाँ पर भी आर्सेनिक आयोड बहुत अच्छी दवा है। इसको आप लोअर पोटेंसीज में इस्तेमाल कर सकते हैं, सिक्स सी एच या थर्टी सी एच लिया जा सकता है। इसके अलावा एक दवा बहुत ही अच्छी है जो कि सीजनल seborrheic dermatitis के लिए होती है। जैसा कि मैंने वीडियो में बताया कि इसमें फ्लेयर अप्स एंड रेमिशंस होते हैं, मतलब बीमारी जाती और आती रहती है। तो पेट्रोलियम एक दवा है जहाँ पर विंटर्स में आपको समस्या वापस आ जाती है और समर्स में पूरा एकदम आपका जो स्किन है, जो आपका स्कैल्प है, बिल्कुल क्लियर अप हो जाता है और हर बार यही समस्या बनी रहती है। तो ऐसे केसेस में पेट्रोलियम लिया जा सकता है। पेट्रोलियम की जो पोटेंसी होगी वो भी थर्टी पोटेंसी रहेगी। अगली जो दवा है वो है मिजेरियम। मिजेरियम में अगर जैसे क्रैडल क्रैप वाली प्रॉब्लम मैंने अभी बताई, वैसे ही अगर समस्या बड़ों में देखने को मिलती है जहाँ पे लेदर लाइक स्कैल्प में जो पैचेस हैं वो बन जाते हैं, बहुत ज़्यादा इचिंग होती है, वहाँ पर मिजेरियम लिया जा सकता है। और ये जो पैचेस होते हैं, जो क्रस्ट बनते हैं, उसमें थोड़ा सा मॉइस्चर भी रहता है, नमी सी रहती है, बहुत ज़्यादा फाउल स्मेलिंग होता है, वहाँ पर भी मिजेरियम लिया जा सकता है। इसके अलावा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट दवा है बेसिलिनम। बेसिलिनम में क्या होता है, अगर आपको seborrheic dermatitis जाता और आता रहता है, दो तीन साल तक ठीक था, फिर से प्रॉब्लम आ गई, फिर से ठीक हुआ, तो बार कोई पक्का इलाज आपको नहीं मिल रहा है, वहाँ पर आप बेसिलिनम ले सकते हैं। बेसिलिनम क्योंकि एक नोसोड है, इसको हम प्रेफर, प्रेफर करते हैं दो सौ या वन थाउजेंड पोटेंसी में आप इसको ले सकते हैं। एक और दवा है जो आप ले सकते हैं फंगल इन्फेक्शन के केस में, अगर ये मेलासेजिया ईस्ट के कारण ये इन्फेक्शन हो रहा है आपको seborrheic dermatitis का, वहाँ पर आप क्राइसरोबियम ले सकते हैं। क्राइसरोबियम का जो ऑइंटमेंट होता है ये भी अवेलेबल है मार्केट में और इसकी जो पोटेंसी है वो भी अवेलेबल है, लेकिन आपको क्राइसरोबियम के मदर टिंचर को लेना है। इसके मदर टिंचर को थोड़े से कोकोनट ऑयल में डाल करके आपको पूरे सिर पर अप्लाई करना है या शरीर के जो भी पार्ट्स में ये समस्या देखने को मिल रही है, चाहे आईब्रोज है, चेस्ट हेयर्स है, कहीं पे भी आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, वहाँ पर आप क्राइसरोबियम के मदर टिंचर को कोकोनट ऑयल में डाल करके लगा सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये सारी जो इन्फॉर्मेशन थी seborrheic dermatitis के बारे में थी, होम्योपैथिक मेडिसिन के डिटेल्स मैंने आपको इस वीडियो में बताई। आई होप कि ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। अगर आप मुझसे कंसल्टेशन बुक करना चाहते हैं तो क्लिनिक के व्हाट्सएप नंबर 7017991940 पर व्हाट्सएप करके अपना स्लॉट बुक कर सकते हैं। अगर आप अपनी किसी समस्या के लिए मुझसे बात करना चाहते हैं तो कॉल मी फॉर ऐप का यूज़ कर सकते हैं, जिसकी बाकी की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। Wishing a very good health. Thanks for watching.